थाना निवागरा शेत्र के रहने वाले सचन ने परिजनों से पांच राक रुपे हडपने के लिए अपरहन की साजिश रच डाली नगरापदी का रहने वाला सचन राया मत्रा ससुराल जाने के लिए घर से निकला था इसके बाद उसकी बहन प्रीती के मोबाईल पर सचन के मोबाईल से फोन आया कि सचन का अपरहन कर लिया गया है फोन करने वाले ने पांच राक रुपे की फ दायत दी बहन के बाद सचिन के भाई राहुल के मोबाईल पर भी फिरोती के लिए फोन आया अब परण की खबर सुन परीजनों की हवाईया उड़ गए भाई का परण होने की खबर राहुल ने नियू आगरा थाने में दी इंस्पेक्टर नियू आगरा विजय विक्रम के लिए निकले थे उनका अपरण कर लिया गया है और अपरण करता होने पांच लाग रुपे की फिरोती की डिमांड की है उन्होंने बताया की समय और लोकेशन हम बताएंगे आप कैसे की व्यवस्ता करके रखिये गटना की गंबीरता को देखते वे तुरंत मुकदमा पं पुलिस ने मुकदमा दर्च कर सचिन का पता लगाना शुरू कर दिया सरवडांस टीम भी अलर्ट हो गई जानकारी करने पर उसकी लोकेशन रुनकता में मिल रही थी लोकेशन मिलने पर पुलिस सचिन के भाई राहुल को लेकर रुनकता पहुँच गई एक पेड़ के पा पुर्व दुकान बेची थी कारोबार खोलने के लिए सचिन परेजनों से 5 लाक रुपे हडपना चाहता था इसी कारण अपने अपरहण की योजना बना डाली पुरी साजिश को अंजाम दिया और इनको बरतपुर रोड फरे के आसपास से इनको पकड़ लिया गया इस तरह इनके खिलाफ दाराओं में बृद्धी करते हुए इनको मानने नया लेकर समक्स प्रस्कित किया जा रहा है पुलिस पूछताच में सचिन ने बताया कि परिफार के लोगों ने दुकान बेची थी बेची कई दुकान के पैसे कारोबारी के लिए मांगे थे लेकिन घरवालों ने पैसे दिने से इनकार कर दिया इसके बाद दोस्त गबर के साथ मिलकर अपरहण की साजिश रच डाली पुलिस ने मुकदमा दर्चकर सचिन और गबर को चेर फेस दिया